हेलो दोस्तों, मैं prashant आप सभी का अपने YouTube channel equity2commodity में स्वागत करता हूं। तो आपको यहां पे ये स्क्रीन पे दो CANDLESTICK देखने को मिल रहे होंगे। फर्स्ट CANDLESTICK आपका एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट के करीब फॉर्म हुआ है, तो आप लोग इसके नाम से फैमिलियर हो गए होंगे। ये CANDLESTICK आपका बन जाता है hammer candlestick. दूसरा, यहाँ पे आपका एक स्ट्रॉन्ग रेसिस्टेंस लेवल है और इसके करीब इस CANDLESTICK pattern का फॉर्मेशन हुआ है। तो ये CANDLESTICK आपका क्या बन गया, ये CANDLESTICK बन गया आपका shooting star candlestick. अब दोनों CANDLESTICK के अगर हम नेचर या बिहेवियर पे जाएं तो hammer candlestick एक आपका पॉजिटिव CANDLESTICK होता है और ये हमें क्या इंडिकेट करता है, ये हमें इंडिकेट करता है कि सपोर्ट के करीब जो बायर्स हैं वो यहाँ पे हमें काफ़ी हद तक स्ट्रॉन्ग देखने को मिल रहा है, यानी बायर्स का स्ट्रेंथ यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा है। SHOOTING STAR क्या दिखा रहा है, रेजिस्टेंस करीब फॉर्म होता है, ये दिखा रहा है कि यहाँ पे जो है सेलर्स उनका स्ट्रॉन्ग या फिर उनका स्ट्रेंथ काफ़ी ज़्यादा है और ये आपका एक ज़बरदस्त निगेटिव CANDLESTICK है। लेकिन अगर क्या हो, ये दोनों CANDLESTICK अगर आपका बैक टू बैक बन जाए, फॉर एग्जाम्पल ये हमारा सपोर्ट लेवल है, ये हमारा रेसिस्टेंस लेवल है। अब सपोर्ट करीब आपका hammer candlestick बन गया। अब जैसे ही hammer candlestick बना, इसके बाद हम क्या करते हैं, बाई साइड की तरफ जाना यहाँ पे हम प्रेफर करते हैं। तो हम जैसे ही बाई साइड की तरफ गए, क्या हुआ, फिर से यहाँ पे हमारा क्या बन गया, SHOOTING STAR कैंडल बन गया। तो क्या हम यहाँ इस बाई साइड की तरफ जो ट्रेड लिया उसको कंटिन्यू करेंगे, या फिर पहले अगर आपका SHOOTING STAR बन जाता है और उसके बाद अगर आपका हैमर बनता है, जैसे अगर हम इस CANDLESTICK को यहीं पे रखते हुए इधर ले आते हैं, रेजिस्टेंस के करीब है, पहले अगर आपका ये SHOOTING STAR कैंडल बन जाता है तो इसके बाद क्या करेंगे, हम सेल साइड की तरफ जाना प्रेफर करेंगे। जैसे ही सेल करोगे आपका यहाँ पे hammer candlestick बन गया। तो इस सिचुएशन में आप क्या करोगे, बाई साइड की तरफ जाओगे, सेल साइड की तरफ जाओगे, या फिर ट्रेडिंग ही छोड़ दोगे, ट्रेडिंग अवॉइड कर दोगे। तो ऐसे ही मार्केट आपको डिफरेंट टाइप्स ऑफ सिचुएशन में डाल के आपको कंफ्यूज करेगा। अब यहाँ पे अल्टीमेटली आप क्या हो जाओगे, कंफ्यूज हो जाओगे कि हमें एग्जैक्टली करना क्या है। कंफ्यूज हो गए, that means उनका काम हो गया और आप उनके ट्रैप यानी उनके जाल में फंस गए, और उनके जाल में फंसे तो अल्टीमेटली क्या होगा, आपको यहाँ पे लॉस उठाना पड़ेगा। तो आज की मैं इस वीडियो में यही बताने जा रहा हूं कि इस तरह के सिचुएशन में आप कई बार आएंगे और इस तरह के सिचुएशन से आपको डील कैसे करना है, यहाँ पे जो हमें लॉस हो रहा है, जो हम ट्रैप में फंस रहे हैं, इन सबसे हमें बाहर कैसे निकालना है, इस लॉस को या फिर इस ट्रैप को हमें अवॉइड कैसे करना है, वो यहाँ पे हम सीखेंगे।
तो इसलिए इस तरह के वीडियो आपको कोई और नहीं बताएगा। तो अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आता प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमें मोटिवेट जरूर कीजिएगा, और पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कीजिएगा, क्योंकि यही वो वीडियो है जो कि आपको रियल लाइफ मार्केट में, रियल मार्केट में आपके काम आने वाला है। अब यहाँ पे ऐसा नहीं है कि मैं आपको इमेजिनरी बता रहा हूँ, इसके बाद ये फॉर्म हो गया, इसके बाद ये फॉर्म हो गया। आपका रियल मार्केट में भी इस तरह का सिनारियो हमें देखने को मिलता है। अब ये सिनारियो कहाँ पे हुआ है, कब हुआ है, वो मैं आपको बताता हूँ। इसके लिए हमारे पास रियल लाइफ एग्जाम्पल भी है। हम आ गए कहाँ पे, एक्सिस बैंक के चार्ट पे आ गए, और ये जो चार्ट है आपका डेली चार्ट है। अब इस डेली चार्ट को अगर आप गौर से देखो तो यहाँ पे सेम सिचुएशन हमें देखने को मिला है। सबसे पहले देखिए, ये CANDLESTICK आपका काफी हद तक यहाँ पे आपका एक रेजिस्टेंस है और यहाँ पे सपोर्ट है। सबसे पहले ये हमने ड्रॉ कर दिया, रेजिस्टेंस का ये फॉर्म हुआ, that means ये क्या बन गया, ये आपका बन गया एक shooting star candle, shooting star candle. इसके बाद अगर हम यहाँ पे सेल साइड की तरफ ट्रेड लेते हैं, क्या हुआ, प्राइस आपका ऊपर साइड की तरफ गया है, जो भी हम स्टॉप लॉस रखेंगे SL hit, that means to loss. उसके बाद ये कैंडल फॉर्म हुआ है, ये आपका क्या फॉर्म हुआ, hammer candlestick. एग्जैक्ट तो नहीं है लेकिन 90% मिलता जुलता है। इसके बाद हम जनरली क्या करते हैं, बाई साइड की तरफ ट्रेड लेते हैं। यहाँ पे हम बाई साइड की तरफ एंट्री लेंगे, प्राइस नीचे आके हमारा SL hit, that means to loss. ये नहीं, इस CANDLESTICK के बाद अगर हम इसके बेसिस पे ट्रेड लेते हैं फिर भी हमें लॉस हो रहा है, इसके बाद हम ट्रेड लेते हैं फिर भी हमें लॉस हो रहा है। मतलब यहाँ पे हम बाई भी कर रहे हैं फिर भी हमें प्रॉफिट नहीं हो रहा, लॉस ही हो रहा। हम यहाँ पे सेल भी कर रहे हैं इसलिए हमें लॉस ही हो रहा है। तो इस पार्टिकुलर टाइम पे आप जो भी कुछ करोगे मार्केट हमेशा आपके अगेंस्ट ही जाता हुआ दिखेगा। इसलिए बहुत सारे लोग हमेशा कंप्लेन करते हैं कि हम जो भी काम करते हैं मार्केट हमेशा मेरे अगेंस्ट क्यों जाता है। इसलिए आता है क्योंकि आप इस पार्टिकुलर पीरियड में मार्केट में सर्वाइव नहीं कर पाते हो। जब मार्केट आपका ट्रेंडिंग रहता है, चाहे अप ट्रेंड रहे डाउन ट्रेंड रहे, वहां से हम लोग तो जनरली प्रॉफिट निकाल लेते हैं, लेकिन ये जो प्रॉफिट होता है ये प्रॉफिट हमारे बैंक तक ट्रांसफर नहीं हो पाता है। उसके पीछे का रीजन क्या है? रीजन यही है कि उसके बीच में हमारे पास इस तरह के मार्केट सिचुएशन भी आते हैं और इसी तरह के मार्केट सिचुएशन को हम झेल नहीं पाते, सर्वाइव नहीं कर पाते। जो भी प्रॉफिट आता है इस मार्केट कंडीशन में वो प्रॉफिट तो हम गवा ही देते हैं, साथ ही साथ हमारा जो पैसा रहता है उसको भी यहाँ पे हम लूज कर देते हैं एज अ लॉस के रूप में, इसलिए हमारे बैंक में वापस कुछ नहीं जाता है। तो अगर आप इस मार्केट फेज में सर्वाइव कर लो तो देख सकते हैं आपका जो प्रॉफिट है वो आपके बैंक तक ट्रांसफर होता हुआ दिखेगा। और इस मार्केट फेज में कैसे सर्वाइव करना यही हम देखेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आपको इस तरह का स्ट्रेटजी और सीखना है या फिर आपको स्टडी करना है तो इसके लिए हमने कोर्स डिजाइन किया। देख सकते हैं हमारा एक कंप्लीट कोर्स है। सबसे पहले परस्यूट ऑफ प्रॉफिट के नाम से, जहां पे आपको स्टॉक मार्केट के बारे में बेसिक से एडवांस लेवल तक पूरा डिटेल से बताया गया है।
और उसके अलावा अगर आपको यहाँ पे प्राइस एक्शन सीखना है तो इसके लिए भी हमने कोर्स डिजाइन किया है। CANDLESTICK PATTERN आपको सीखना है तो इसके लिए भी कोर्स डिजाइन किया है। वहीं उसके अलावा अगर आपको टेक्निकल एनालिसिस या फिर मोस्ट इंपोर्टेंट फ्यूचर ऑप्शंस का ट्रेडिंग स्ट्रेटजी सीखना है तो यहाँ पे आपको मल्टीपल कोर्स देखने को मिल जाएंगे। और हमने कोर्स को इस तरीके से डिजाइन किया है कि आप यहाँ पे एज ए इंडिपेंडेंट ट्रेडर काम कर सकते हैं, स्टॉक मार्केट में आप अपना पार्ट टाइम कैरियर भी बना सकते हैं। तो अगर आपको सही लगता है तो हमारा एक मोबाइल ऐप है equity2commodity, जिसको आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। और ये ऐप डाउनलोड करने के बाद आपको हमारा ये कोर्स दिख जाएगा, पसंद आता है तो कोर्स के लिए इनरोल कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम वापस से चार्ट पे आ गए। अब चार्ट पे हमें क्या समझना, इस तरह के मूव को समझना। और ये सिर्फ एक्सिस बैंक में ही नहीं देखने को मिलता है हमें, ये निफ्टी, बैंक निफ्टी या जिस भी स्टॉक्स में आप ट्रेडिंग करते हैं रेगुलर बेसिस पे इस तरह के मूव देखने को मिलता है। तो अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, ये दोनों CANDLESTICK हमें कंफ्यूज कर रहा है, तीसरा कैंडल भी ले, ये भी हमें कंफ्यूज कर रहा है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, कैंडल्स को छोड़ेंगे, कैंडल्स को हम अवॉइड करेंगे, हम पूरे मूव को समझने की कोशिश करेंगे। और पूरे मूव को समझते हुए हम देखते हैं कि यहाँ पे मार्केट में हो क्या रहा, जिसके कारण से हमें नुकसान उठाना पड़ रहा है या फिर हम ट्रैप में फंस जा रहे हैं। तो जब भी मार्केट आपका रेंज बाउंड हो, जैसे यहीं से देख सकते हैं, यहीं से इसने एक लो बना दिया और यहाँ पे आपका एक हाई का फॉर्मेशन कर दिया। इनफैक्ट इससे नीचे ही हाई बना हुआ यहीं पे। अब देखिए, अब यहाँ पे मैं एक आपको डिफरेंट मेथड बताने जा रहा हूँ इन सारे मार्केट को एनालाइज करने का। सबसे पहले आपको एक क्रूशियल लेवल फाइंड करना है इस पर्टिकुलर एरिया में, और वो क्रूशियल लेवल कौन सा बन रहा है। अगर हम यहाँ पे देखें तो आपका 910 आपका एक क्रूशियल और इंपॉर्टेंट लेवल बनता हुआ दिख रहा है। अब मैं आपको बोल रहा हूँ, यहाँ पे आपका लाइन दिख रहा है, ये आपका क्या है, 910 लेवल का लाइन है आपका। अब मैं आपसे बोल रहा हूँ कि यहाँ पे कैंडल्स को काउंट करना है, वैसे कैंडल्स को काउंट करना है जिसका ओपन एंड क्लोज दोनों क्या हो, 910 से ऊपर हो, वैसे नंबर ऑफ कैंडल्स काउंट कीजिए। सबसे पहला ये, दूसरा ये, तीसरा ये, इस कैंडल को छोड़ेंगे, चौथा ये, पांचवा ये, तो ये कैंडल भी आ जाएगा और ये कैंडल भी आ जाएगा। टोटल कितने हो गए, 1 2 3 4 5 6 7, 7 कैंडल हो गए। अब मैं आपको बताता हूं इसमें से रेड कितने और ग्रीन कितने, वो आपको आइडेंटिफाई करना। तो अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो 1 2 3 4 5 आउट ऑफ 7, 5 आपके रेड कैंडल हैं। इसके बावजूद जब से प्राइस आपका 910 के लेवल को क्रॉस करके ऊपर निकला है, उसके बाद कोई भी रेड कैंडल क्लोजिंग 910 के नीचे या फिर 910 के नीचे प्राइस आया भी नहीं है। जो भी रेड कैंडल बना है 910 के ऊपर ओपन हुआ है और इसके ऊपर ही क्लोजिंग दिया है। मतलब एक चीज तो क्लियर है कि यहाँ पे सेलर्स तो हैं मार्केट में, लेकिन ये जो सेलर्स हैं वो काफी हद तक हमें कमजोर देखने को मिल रहे हैं।
मतलब यहाँ पे हमने एक अलग एंगल से सबको एनालाइज किया, नंबर ऑफ कैंडल्स काउंट किया, कैंडल्स के कलर को काउंट किया। यहाँ पे सेलर्स का क्वांटिटी ज़्यादा है। अगर हम नंबर ऑफ बायर्स या सेलर्स की बात करें तो सेलर्स का क्वांटिटी काफ़ी ज़्यादा है, लेकिन उसके बावजूद भी वो क्या है, बहुत ज़्यादा कमज़ोर है। ये एक कंक्लूजन मिल गया। अब हम इसको क्लीन कर देते हैं। नंबर ऑफ कैंडल्स का अब हमारे पास काम नहीं है। देखिए डिफरेंट मेथड ऑफ एनालाइजेशन मैं बता रहा हूँ, मार्केट को अलग-अलग एंगल से एनालाइज करना, तब जाके आपको एक बेहतर आइडिया, बेहतर क्लैरिटी मिलेगा। और यही चीज़ आपके साथ बहुत कम लोग शेयर करते हैं। हमेशा मार्केट को एक ही नजर से नहीं देखना है, क्योंकि मार्केट का बिहेवियर पैटर्न हर एक सेकेंड चेंज होता है, हर एक मिनट चेंज होता है, और एक स्ट्रेटजी को भी कभी भी आप मार्केट में ज़्यादा देर तक सर्वाइव नहीं कर सकते हैं। तो अब हमें यहाँ पे क्या पता चल गया, सेलर्स स्ट्रांग है। अब हमने जो इस रेंज में लाइन ड्रॉ किया था, यहाँ पे प्राइस आते ही क्या हो रहा है, साफ तेजी से, मतलब काफी तेजी से ऊपर जा रहा। डैट मीन्स टू यहाँ पे हमें इस पर्टिकुलर पॉइंट पे अगर हम 910 या उससे नीचे के लेवल बात करें तो जो बायर्स हैं वो यहाँ पे हमें स्ट्रांग देखने को मिल रहे हैं। दूसरा कंक्लूजन हमने यहाँ पे ये पहुंच गया। अब उसके बाद जब बायर्स यहाँ पे स्ट्रांग हो रहे हैं, इसके साथ एक और काम हो रहा है कि नीचे के लेवल पे हमने पहले ही से पता कर लिया था कि यहाँ पे क्या है, सेलर्स जो हैं वो कमजोर हैं, और प्राइस जैसे ही ऊपर जा रहा है यहाँ पे भी क्या हो रहा है, जो बायर्स हैं वो यहाँ पे क्या हो रहे हैं, कमजोर हो जा रहे हैं, इसलिए प्राइस को ज़्यादा ऊपर नहीं ले जा पा रहे हैं, और यहाँ पे सेलर्स का मार्केट में एंट्री हो रहा है। तो यहाँ पे चार चीज़ हो रहा है, नीचे के लेवल्स पे बायर्स स्ट्रांग है और सेलर्स कमजोर है, ऊपर में भी बायर्स कमजोर है, लेकिन यहाँ पे सेलर्स स्ट्रांग नहीं है। मैं बोल रहा हूँ सेलर्स का एंट्री हो रहा है, सेलर्स का एंट्री और बायर्स स्ट्रांग दोनों अलग-अलग टर्म है। तो इसलिए यहाँ पे अब हमें इन सबको देखते हुए एक साथ स्ट्रेटजी फॉर्म करना है। तो अगर आपको ये सारा कंफ्यूज कर रहा है तो ये सब कुछ आप भूल जाइए। जब भी इस तरह का सिचुएशन आए मार्केट में, बस आपको देखना है कि इस पर्टिकुलर लोअर लेवल पे बायर्स एक्टिव है या नहीं है। बायर्स एक्टिव है तो आपको क्या स्ट्रेटजी फॉर्म करना है, लोअर लेवल पे बाई साइड वाला ट्रेड लेना है, और प्राइस जैसे ही ऊपर जाता है यहाँ पे आपको प्रॉफिट बुकिंग करना है, सेलिंग करने के बारे में सोचना नहीं है। अब जिनको हिम्मत है, जो लोग सेल करना चाहते हैं सेल कर सकते हैं, लेकिन सिर्फ और सिर्फ रिस्की ट्रेडर, जिनको लॉस से डर नहीं लगता या जिनको लॉस से कोई फर्क नहीं पड़ता, वो यहाँ पे सेल साइड की तरफ ट्रेड ले सकते हैं। लेकिन अगर आप अपने आप को सेफ ट्रेडर मानते हैं या फिर मीडियम रिस्क लेना भी चाहते हैं, फिर भी आपको यही स्ट्रेटजी करना, नीचे में बाइंग ऊपर में प्रॉफिट। अब यहाँ पे काम कैसे करें, यहाँ पे बाइंग किया, यहाँ पे हमने प्रॉफिट बुक किया, फिर प्राइस आपका इस लेवल करीब आया बाइंग, और ऊपर जाएगा तो प्रॉफिट बुक करेंगे, और उससे पहले इस लेवल पे भी हम बाइंग करेंगे, यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग। तो ऐसे ही मल्टीपल टाइम जितनी बार तक प्राइस आपका मूव करेगा, यहाँ पे एक बार हमारा स्टॉप लॉस हिट हो सकता है, छोटा सा स्टॉप लॉस रखेंगे, लेकिन उस एक बार स्टॉप लॉस हिट होने से पहले हम मल्टीपल टाइम्स यहाँ पे हम प्रॉफिट बना सकते हैं। तो ऐसे ही जब कैंडल आपको कंफ्यूज करता है तो पूरे मार्केट को एक साथ ऑब्जर्व कीजिए और वहां से क्लैरिटी मिलेगा, फिर आपका ट्रेडिंग डिसीजन आसान होगा। और मैंने बताया था ये सिर्फ आपका स्टॉक्स में नहीं होता, निफ्टी में भी हो सकता है। तो देखिए निफ्टी में भी रिसेंट टाइम्स में भी ऐसा सिचुएशन बनता हुआ दिखा है, जिससे आपको समझ में आ जाएगा कि इंडेक्स भी इस तरह का बिहेवियर करता है। ये आपका एक रेसिस्टेंस बना हुआ, ये आपका एक इमीडिएट सपोर्ट बना हुआ। देखिए सपोर्ट करीब यही आपका कैंडल का फॉर्मेशन किया है, कौन सा, हैमर। बीच में एक छोटा सा ग्रीन कैंडल, इसके जस्ट बाद क्या बन गया, shooting star. तो यहां पे आपको कंफ्यूज किया ना कि क्या करे नहीं करे, तो यहां पे भी वही काम करना है। इस रेंज के आसपास क्या करो, बाई करो, ऊपरी रेंज पे आपको प्रॉफिट बुकिंग करना है। तो जब भी इस तरह के मार्केट सिचुएशन दिखे आपको यही स्ट्रेटजी फॉलो करना, और ये स्ट्रेटजी काफी हद तक एक्यूरेट होगा। जैसे हम इस लेवल पे बाइंग करेंगे, यहाँ पे हमें प्रॉफिट बुक करने का मौका मिल गया, फिर से प्राइस यहाँ पे आता है तो दोबारा बाइंग करेंगे, फिर से ऊपरी लेवल प्रॉफिट बुक करेंगे। तो जब तक ऐसा चलता रहेगा हम यही काम करते रहेंगे, और ऐसा काम करने से आप रेंज बाउंड मार्केट में भी प्रॉफिट बना सकते हैं। और अगर आप यहाँ पे ऑप्शंस में ट्रेडिंग करते हैं तो एक और ध्यान दे लीजिए, जो भी लोग ऑप्शंस में ट्रेडिंग करते हैं यहाँ पे हमेशा आपको आईटीएम, आईटीएम में ही बाइंग करना, जो भी लोग ऑप्शंस में बाइंग करना चाहते हैं, यहाँ पे आपको एटीएम पे भी नहीं जाना है ना, ओटीएम के बारे में तो सोचना भी यहाँ पे गुनाह हो जाएगा। तो हमेशा यहाँ पे आईटीएम पे जाना है। एक दो स्ट्राइक प्राइस नीचे के आईटीएम को ही सिलेक्ट कीजिए, उसी में थोड़ा बहुत मोमेंटम पे हमें प्रॉफिट देता हुआ दिखेगा। तो उम्मीद करते हैं आपको क्लैरिटी के साथ आइडिया मिल गया होगा कि इस तरह के मार्केट में कैसे ट्रेड करना है, और उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव भी लगा होगा। तो फिर से वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।